नमस्कार मैं रोहित रंजन और मेरे साथ इस वक्त बहुत खास महमान है असाम के मुख्यमंत्री हिमंत्र विश्वा सर्मा है बहुत बहुत स्वागा थे हिमंत्र जी आपका छे चरण हो चुके हैं अब कितनी सीट अभी आकलंगे के चल रहे हैं कि कितने तक पहुंच गया होगे आप लोग मेरा लगता है कि जो हमें 272 सही है वो हमें 5 फेज में हमें पार कर शुक है अचा पांचमे चरण मेरा जो अपना आकलंग है 6th and 7th phase is all about going towards 400 अचा मतलब किस राजी में बढ़ रही है क्या आकलंग है उपने किया मेरा जो अपना आकलंग है कि इस सुनाव में कोई स्टेथ में हमारा कम होने का कोई रीजन नहीं है अंधर प्रदेश, टेलेंगाना, उरिशा, बेंगल जैसा प्रदेश में हमें काफी अच्छा पदर्शन करने का मोका मिलेगा तक कुल मिला के हमारे जो लास टाइम का स्ट्रेंग था उस से हमको साउट से इजाफा मिलेगा और इस्त इंडिया से हमें इजाफा मिलेगा आपके चौदा में से कितने सीट असाम में? असाम में मैं मान के सल रहा हूँ कि we might get anything between 11 and 12 सिर्फ चौदा में चौदा कॉन्फरेंट क्यों नहीं आप तो मुख्य मंत्री हैं? हमारा वहां काफी मुसल्मान लोग है और असाम जैसा प्रदेश में जो प्रदेश में 36% मुसल्मान होते हैं 5% इसाई होते हैं उस प्रदेश में हमें 14 out of the 14 it's not that it's not that easy मतलब आप यह मान के चल रहे हैं कि मुसल्मान हो तो मैं आपको बटा सकता हूं but मेरा outcome मालूम है कि they don't want to vote BJP ऐसा क्यों BJP ऐसा क्या करती है आप जा के पूश्यों लोगोंको हमरे हिसाब से तो हम सब कुश करता हूं बहलाई के लिए लेकिन मैं तो मुसल्मान नहीं हूँ how I can speak on behalf of Muslim community तो मतलब आसाम में जो आपकी रेलियां दिखती है उसमें मुसल्मान नहीं होते हैं आते हैं 36% है 2, 3, 4 इस ताइम मेरा अकलन है कि 100 में से 20 लोग हमें देगा तो मतलब आपके सरकार बिना मुसल्म वोट के बन रही है हमेशा बनते हैं दो ताम ऐसे ही बना इसलिए मंगल सुत्र आ गया कि मंगल सुत्र शीन लेंगे मंगल सुत्र शीनना जो बाद है ओटो कॉंग्रेस का मेनिफेस्ट उसे आया हमसे नहीं आया है मतलब इन्हेरिटेंस टैक्स का बाद हमें नहीं बताया जब कॉंग्रेस ने बताया हमने इसको सिंप्लिफाइ तरीका से लोगों को समझा दिया है कि एक पिटा अपना बेटा को कुछ देना सहेगा तो उनका उपर 50% तक टैक्स लग सकते है तो ये बाद हमारा नहीं है तो मतलब कॉंग्रेस डरा रही है मुसल्मान को आपनी नहीं कॉंग्रेस ने सबको डरवाया मुसल्मान को तो और कभी नहीं डरवाता है लेकिन हिंडू को जरूर दरवाता है यहांनि कॉंग्रेस साशनकाल में हिंदु डरा हुआ था एकड़ में हंड़ेट परसंट अब आपके साशनकाल में हिंदु नहीं डरा है हिंदु जगा है अभी लेकिन आरोप यह लगता है कि आप हिंदु को डरा आ रहे हैं कि आपका मंगल सुत्र छीन लिया जाएगा आपने हिंडू को दर्वाने का मतलब क्या है जो कॉंग्रेस बोल रहे कि हम सरिया कनून लाओंगा तो उसमें क्या हिंडू नहीं दर्वना साइए जब कॉंग्रेस का नाना पतोले बोलेगा कि हम राम मंदिर का सुध्धी करन करूंगा तो हिंडू को कोसास रहना जुरूरी नहीं है जब राहुल गांधी बारबेर बोलते है कि हम एक्सरे करूंगा किसी का प्रपर्टी का तो आपको थोड़ा बहुत तो दढ़ना साइए जो कॉंग्रेस ने जो बोला है उसको आपको समझना साइए और उसी हिसाब से आपको वोट देना साइए आपकी सरकार योज घर सब को दिया आपने राशन भांट रहें आप सब को दे रहें फिर आप कॉंफिडेन्ट नहीं हो पाते है कि मुस्लिमां गौनवोट नहीं है घर सबको दिया £ 2020 नहीं करता है भावजुड भारत का मुसल्मान लोग मौदी जी को या बीजय पी को जो सपोर्ट करने का जो एक दिखाई देता है अभीवी ओ दिखाई नहीं देते है लेकिन मैं यह नहीं भूलूंगा कि कोई नहीं देते है जैसे मैं असाम में बोला कि 20% लोग हमें देगा हो सकता है कि यूपी में और 10% जाड़ा लोग दे लेकिन हिंडू जैसे बीजे पी को भोट देते हैं मुसलमन ऐसे हमें भोट नहीं देते हैं वो हकीकत है अच्छा ये हकीकत है इसका इहसाथ भी शायद आपको इसलिए भी हो रहा है कि ये कहा ज समस्ता है मुसलमान बिरोधी हम समस्ता हो कि हम वो बात मुसलमान समास का हीटो के लिए बोलता हूं किसलिए जो बैक्ती मुसलमान भोट का आसा नहीं करेगा वो ही बैक्ती वो समास का साथ नयाय कर सकता है अगर मैं वो समास का भोट साता हूं तो मैं तुटुस्तिकरन करू जब मुझे आपसे भोट का सम्मन नहीं है मेरा आज से सम्मन है कि समा सुधर ठीक हो तो इसी लिए मैं नूट्रेली उहां काम कर सकता हूं उसका फाइडा भी है नाम बदल देने से फाइडा हो जाता है आपने बहुत नाम बदल दिया चुरूर फाइडा होते है यह एक साइकोलोजिकल इंपेक्ट हो जाते है कि आपका डेश में ओही नाम होना साहिए जो भारत का एंवायमेंट को सूथ करते है जो नाम भारतिय है तो इस गीप से साइको इंपांचय आप आउनी होता ही नहीं था गान्वung जी का इंता वित्अत समीस भी अपना लोकल सिस्टेम झाव से लोग धिरे धिरे काम करते हैं किने एक सौक भी नहीं डेना साइए, एक इवोलेशन का हिसाब से धीरे-धीरे होना साइए, हो रहा है, हैसा नहीं यह कोई मुसलमान नाम बदला है, सेवन रेस कोर्स भी जाके लोग करिलान मार्ग बना है, तो ब्रिटिस नेम भी सेंजेज हो रहा है, यह जो आप कहते हैं, हो रहा है, धीरे-धीर हो रहा है, यही डर शाय दिखाया रहा है विपक्ष को, कि अभी आप आएंगे और सब हो जाए, अगर प्रधान मंत्री आवाज जोजना, पास कोर्ड लोगों को मिला है, उसमें मुसलमान का दर्वाना, दर्णा क्या है, अगर ट्री स्कोर्ड अबादी का हातों में, प्रधान मंत्री आईश्मान कार्ड होते है, और पास लाक रुपियाता का मुफत इलाज मिलते है, होते हैं जो मुसल्मान समास का जो डलाल होते हैं वो लुक अपना कम्यूनिटी को दर्वा के एक एंटी बीजेपी फिलिंग करवाता है एं तिल डाट एकस्टेंड तिल डिस एकस्टेंड या सक्सेस्पूल ऐसा है कि यह तो आरोप आपके उपर लगता है सर कि आप कहते हैं क भारत का संग्विधन पर हो भारत का संग्विधन में बूला गिया है कि आपको इनिफर्म सेविल को दलाना परेगा देश में पार्ट 3 पार्ट 4 पार्ट 4 पार्ट 4 आप इंडिया डिरेक्टिव प्रिंसिपल आप स्टेट पॉलिशी तो क्या हमें संग्विधान मनना नहीं साहिए जो अम्बेटकर जी हमें संग्विधान देखे गिया है शरियाल का स्कोप कहा है अजय शिटीजन आप इस कंट्री आपको तो संग्विधान मनना साहिए संग्विधान का खिलाब क्यों बोलते हों कौन से संग्विधान जो आजकल राहूल गांडी और तेजस्वी अदब हात में लेकिश वह वाला नहीं अंबेटकर जी वाला संग्विधान तू उनके हात म नहीं बिकास डेयर मेनिफेस्ट उनका खिलाफ वाला है लाल वाला में है नहीं है मेरा पता नहीं है तो फिर जो यह जो कह रहे हैं कि संविधान बदल देंगे आप आर्टे के साथ इस बार तो कौन सा संविधान बदलेंगे वो लाल वाला अमबेटकर जी वाला बदलने का जरूरत नहीं है उनको follow करने का जरूरत है हम जो साता हो भारत का जो भविश्व भारत का हमारे कलपना है fundamental duties and directive principle of state policy and fundamental rights यह तीनों चैप्तर में पूरे की पूरे लिखा हुआ है and bjp उससे बंधे हुए है and bjp is committed to all these three chapters नी वो तो कह रहे है ना कि संविधान में इसलिए बदलाव करेंगी ताकि वो जो अल्ब संच्य के मुस्लिम वर्ग है उनको जो है किसी तरह दबाया जा सके नर्सी लेकर आए ने देखिए संविधान में मुसल्मान को दबाना वाला क कोई चैप्तार नहीं है और संविधान एमेन करने से भी आप तो ऐसे नहीं लिख सकते हो कि हम पी एम अबास मुसल्मान को नहीं दूंगा सुप्रीम कोर्ट इल्विल स्ट्राइक डाउन तो इसलिए यह दर्वा ने जो आपने शुरू किया था कुन दर्वा रहा है तो नहीं मारेंगे अभी आपने बंगाल में देखा होगा OVC का उन्होंने जो है कुछ वहाँ पे कई कैटेग्री डाली अभी आप देखिए भारत का संग्विधान में लिखा हुआ है कि सुप्रीम कोर्ट का फैसला सबको माइन नहीं ना ममता बेनर जी जो एक राहुल तेज स्री क्लाब में ही है वो बोल रहा है कि हाई कोर्ट का जाजेज बायास है मेरा मत यही है कि जाजमेन को आप जरूर क्रिटिसाइज करो अगर करना है लेकिन बींग इन एक कॉंस्टिटुशनल पोजिशन आप जाजमेन नहीं मानूंगा यह बोल नहीं सकते हो मोडी जी ने यह सब का बेवार नहीं किया है तो देश का संग्विधान बदलने का काम कुन कर रहा है मोडी जी की यह राहूल क्लाब आप खुद ही तैर किजी आपके सारे वर्जन को हम कैमरे पे लेके चली रहे है मैं तो बस वही समझना चाह रहा था इसलिए क्योंकि ममता बैनर जी अ यह रूप कई बार लगा है खुद प्रधानमंत्री ने कहा कि जो योजना है में सेंटर पे लागू करते हैं बंगाल में लागू नहीं हो पाता तो वहां की जनता तो महरूम रह जाती है ना तो क्या इसको लेकर इस बार आपकी सरकार बनती है तो क्या स्टेट में कुछ ब बताना परेगा यह सरकार को बडलना जरूरी है और डेमोक्रेटी के लिए रिप्लेस दी एमसी लेकिन हमारा बेवस्ता में यह नहीं है कि आपका बात नहीं मान रहा है तो आप इसको तोड़ दो मोडी जी संग्विधान को सन्मान करते है इसलिए हमें आर्टिकल 356 विडाउट कोजन ग्राउन हमें लगाना नहीं है हमें डेमोक्रेटिक रोट से जाके ही बेंगॉल में बीजेपी का सरकार बनाना है टी एमसी को हटाना है यह अच्छा कि आपने ब्रहम के स्टिती दूर कर दी कई बार वहां से भी बोला जाता है कि बीजेपी जो है कोशिश कर रहे हैं बंगाल में राश्पर चाशन लादे हैं अगर लगाना ही था वो ड़स साल में लगा देते थे हमें लगाना नहीं है लेकिन हमें ममता का खिलाब अंदूलन करना है ममता का खिलाब हमें एक एन्वाइमेंट बनाना है और हमारा सरकार लाना है जहां तक फेडरेल गौवर्मेंट को जहां जहां इंटेफरेंस करने का अधिकार होते है या हाई कोर्ट सुप्रीम कोर्ट बोलते है सेंट्रेल गौवर्मेंट को ये आप संग्विधान इजाज़त देते आपने भी दस वर्षों के कारेकाल के बारे में जिक्र किया मैं सुन भी रहा था कि कहा जा रहा है कि इस बार मोधी गौवर्ब्मेंट आती है तिस बार हम टार्गेट P.O.K करेंगे आप तो अभी भी फुल मुझेरोटी में थे तो अब ये दस साल बात चुनाओ के से मेजरोटी और P.O.K इसको आप ऐसे मत करिए कि आप जाके आपका मेजरोटी है पहला बात इंडियान पर्लेमेंट सुड हैव लार्ज कॉंसेंस कि टाइम हैस काम तो एनेक्स P.O.K तू 72 वाला स्थिती में वो संभब नहीं होते हैं यू नीड ए हाइर लेवल अफ कॉंसेंस फॉलोट बाइड आपको P.O.K में एक माहोल बनाना परेगा कि P.O.K का लोग भारत का सानाना साहिए नारे से तो नहीं होगा डी जारे लांग ड्रॉन प्रोसेस कोई सरकार इसको शुरू नहीं किया था शुरू आप देखी सका है अभी लास्ट दो महिना से अब कोई ना कोई शुरू आप देख सुका है तो अगर आप 400 के पार पहुंसते हैं तो P.E.K को के लेकर आप मेरा हिसाब से 400 पार का मतलब है भारत का अन्फिनिस्ट एजेंडा को कॉम्प्लिट करने का रास्ता में आगे बरना अगर मैं आप से यह पूछ हूँ मतलब जानकारी लेने के लिए कि फुल मेजोरिटी जिसे आप कहते हैं कि हम 400 पार 272 नहीं 400 पार के पास जाते हैं एक मेजर मेजोरिटी लेकर तो क्या कुछ अब आपकी सरकार लेकर आने वाले इंप्लिमेंट करने जिसको वह खत्रा बता पहला बात डे हैफ मोडी जी का मन में क्या है आई कैनाट स्पीक ऑन इस बिहाफ बत ये से ग्रिहमंट्री जी का स्टेट मेंने कि पियो क्या हमारा है तो आई सी ए साइनिंग पॉइंट देर कि एक वहां में एक है मतलब उमीद है किसली ग्रिहमंट्री जी देश का ग्रिहमंट्री खुद बोल रहा है देन अगेइन दूरिंग दा कॉंग्रेस पिरियद एक बिल पास किया हुआ है कि भारत का कोई कोट और कोई कानून मतुरा और कासी में करबर नहीं कर सकते हैं आप एक बिल आई देर सयाइन इस पॉइंग पॉइंग देर सब्सक्राइब जान रा फिर उसीशी उत्तराखान सरकारने लाया है डेश में लाना है आई सीया शाइन पॉइंग देश का इकशनौमी हमें पासुआ से थार्द जाना है From 5th to 3rd, lot of economic reforms is necessary. I see assigning points there. So, as a राजनीटी का सत्र होने का नाते, जब मोडी जी सार्शो सित मांगते है देश का लोगों से, I see many positive there. कि ये ये देश में हो सकता है अगर मोडी जी को एक पूर्ट मैजोरोटी मिले हमारा पार्लेमेंट में. मेजोरोटी की बीच में आपने मत्रा और काशी का जिक्र किया. तो ये तो सारा फैसला तो कोट में है. आपने एक रैली में कहा था कि 400 पार हुए तो हम मंदिर वहाँ पर बनाएंगे. तो क्या कोट की अगेंस जाके बनेगे? कोट भी आपको इजाज़ा दे सकते हैं. पार्लेमेंट भी बना सकते हैं. तो अल्वेज भारत में जो भी काम करना है आप बाई फोर्स तो नहीं करेगा. या ठ्रो जुदिशियल एक्शन और ठ्रो लेजिसलेटिव एक्शन. सार्शो सिर मिलने से लेजिसलेटिव एक्शन का रस्ता खुल जाते हैं. अच्छा तो मतलब आप ये बता रहे हैं कि चार सो पार होंगे तो आपके एजिंडे में मतुरा और काशी मंदिर करने रहा है. मैं आपका साथ शेयर कर रहा हूं कि ये सब हो सकता है. लेकिन मोडी जी जो फास्ट एड्रेस करेगा है जब कि मैं गीवास से कंप्लिटली डिफरेंट लिस्ट कि आप जो बोल रहे हैं मैं यहीं करने ओला हूं मैं कंप्लिटली अलग करने ओला हूं. तो यू नेवर नो बाट हमारे एक सिस्टेम से अंदर का लोग होने का नाते जब मैं प्रयास करता हूं कि देश से मोडी जी आइसरसीड मांग रहा हैं तो क्यों मांग रहे हैं तो मेरा पास इस आंसर कम कि यह उत्तर आते हैं मेरा दिमाग में लेकिन मोडी जी माइट प्रेजेंट ए होल सेल डिफरेंट आइडिया, हू नोज नीच्विए एक सनातनी आपको सुनता है योगी अधितनात को सुनता है और सनातनी को उमीद बनती है कि हां यह सुनने वाले हैं तो इसलिए मत्रौ अपकाशी इसलिए जानके पुछ रहा हूं कि उमीद बान के रखा हूं लेकिन में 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 बोल रहा हूं इट इस अबाउट मी बट प्रधान मंत्री जी का मन में मेरे से भी और कोई गुना बरा हो सकता है बहुत बड़ा भीशन हो सकता है मेरा तो भीशन बहुत छोटे है तो आई कैन सी इस फोर पॉइंट इमीडियेटली सम पॉजिटिविटी इन पियो के मतूरा कासी इनुफर्म सीविल कोट बड़ा फैसला एकोनोमिक फ्रौंट में यह सारपा सीजे में देख सकता हो कि मुसल्मान रिजर्वेशन बन हो बन हो जाए इन नेम आफ आफ अबी सी यह पास से बाद जो मोडी जी का भासन है गिरिहम अन्प्री जी का जो भासन है उससे में ओसम नेच्छोर निकाल सकता हूं बाद हूँ नोज मोडी जी ही माइध है वे कंप्लिट लिए डिफर बिल्कुल सही कह रहे हैं कि उनका विजन कुछ हो सकता अलग होगा लेकिन यह भी आप मानिएगा कि आप जहां जाते हैं भीड़ आपको देखना चाहती है सुनना चाहती है और आपकी बातों का असर होता है इसलिए कई बार कहा भी जाता है जो मीडिया के गल्यारे में चल हो जाता है वो बात अलग है बर्ग विशेष का खिलाप आप मत बोलो बोलना भी नहीं सही है लेकिन जो सच्थ है the truth भारत में किसी को सज बोलने का साहस करना सही है कि आप मद्रा साब बन करो डॉक्तर इंजिनियर बनाओ it is not against community it's a good advice तो यह बोलने में आपको दिकत नहीं ह होना सही है चार सादिया करना यह कोई community के लिए gold medal नहीं है नभी खुद बोल के गिया है कि before marrying the four you have to take permission from the first from the second from the third it is not a uncontrollable rights यह restrictive right है और नभी खुद बोल के गिया है ideally you should marry one तो यही बाद अगर after reading the Islamic philosophy अगर आप बोलते हो तो उसमें खराबी क्या है किसी कुट बोलने का साज होना साइए बात यह दोन contradict नभी यह दोन contradict कुरान यह मेरा काम नहीं है आप ओ बोलो जो कुरान भी आपे इजाज़त देते है करने के लिए आप कुरान का खिलाप मत जाओ then the Muslim people will be heard कि यह कुन होता है मेरा धरम गरंत का खिलाप बोलने के लिए and I do not expect Muslim to speak about Gita तो उहां तक हमें एक point of good will रहना साइए लेकिन जो कुरान का बाते है और कुरान का बात का ही proper interpretation से जगत का कैलान होता है उसका बारे में आप बोलो ना उसमें मुश्किल क्या है ऐसा क्या है कि आप सच बोलते हैं स्ट्रेट फॉरवर्ड बोलते हैं इसलिए शायद आप निशाने पे आ जाते हैं इसलिए आप देखो मेरा तो तकलिफ नहीं है मेरा निशाने में आने से मुश्कर मेरा तो कोई निशानिशान नहीं है मैं तो बिना सिकरोती असा में मुसल्मा लोगों का में घर में सला जाता हूँ I don't feel I am under pressure TV में निसानू से मेरा क्या तकलिव होते है किसी से तकलिव नहीं है TV से हमारे क्या तकलिव है हमारा तकलिव है if you feel something मैं तो कुछ फिल नहीं करता हूँ तो मेरा तकलिव कहां से एक बेकार का बेक्टी है कोई intellectuality नहीं है कुछ maturity नहीं है कुछ भी नहीं है ऐसे एक अनारी बेक्टी को आप भी पूछते हो भी पूछते हो देश का क्या हो गया है पता नहीं है मैं कभी कभी सोचता हूँ क्या हो गिया है देश का कोई ना domain knowledge है कुछ है नहीं मैं T-shirt पहन के रहता हूँ that's the big thing गांधी जी भी खाली का प्रे में थे बट गांधी जी प्रिस्ट अहिंग सा अल्शो बियोंड गांधी जी नहीं जी बोलते थे कि मुझको सन्मान करो कारण में कपड़ा कम पहनता हूँ गांधी जी बोलते थे भाई I have give you the philosophy of वहिंग सा उसको follow करो गांधी को follow मत करो लेकिन हमारा कॉंग्रेसियों लोगों ने तीसार्ट को follow करते हैं मेरा दिक्कद है कि भाई जो बैक्ति तीसार्ट को ही दुनिया मानते है उस बैक्ति का बैक्ति को लेके अगर भारत का opposition बनते हैं डेस के लिए दुर्भाइग है मैं इसलिए पूछ रहा हूँ आपसे क्योंकि राहुल गांधी को लेकर आपके बैयानों में हमेशा विवाद रहा कभी आप उनका उनको सद्दाम हुसें से कंपेर कर जो है से ही लुक्स लाइक बैबी अभी इसलिए बीच में सल रहा है अच्छा इसलिए भी वो तो मेरा बान मानते हैं अच्छा तो मतलब आपसे अभी टिप्स ले रहे हूं आपसे आप लोगों को जो भी मैं बोलता हूं दो महीना का बात देखो मानते हैं मेरे लिए मानते हैं औ मेरा बात सुनके और कोई डूसरा उनको एडवाईज देते हैं कि I have nothing to say बद जब मैंने बोला सद्धा मुसें जैसा लगा था clean safe किया मैंने बोला आभी you are looking like a amul baby अभी और थोड़ा safe में आ गिया जो ऐसा तो नहीं कि वो Congress वाले जो connection है आपका वो अभी भी वहाँ पे टेलपेथी चले अभी तो ठो यू हो सकता है तीवी में किसले मैं बोलते हूं मैं तो मिलता नहीं हूं बात भी नहीं होते है मैंने राहूल गांडी को बुला कि सुनाओ का वक्त असाम मता नहीं आया हो या आपने उनको suggestion दिया है मैंने माई मैंने बोला कि आपने इजबर सला गिया है सुनाओ का बात मैं आपको बुलाओंगा सुनाओ का बिच मताओ वो नहीं आया अभी मेरा बात मानते हैं, नहीं मानते हैं, उनको जा कि आप उसो, अगर आप से बात करते हैं. मैंने अपको एवैयन को पढ़ा था आपने कहा कि रहुल गांदी स्तोय गंधी को भी को भी नी उत्ते, नी कहते हैं थोड़ा एक डूबात टीप साइड मान लेते हैं लेकिन पूरा बात मानने से तुम्हें बोल देते थे कि मा का कस्त हो रहा है साधी आधी करो एक नॉर्मेल लाइफ जीओ लेकिन ओटो बात मेरा मानेगा नहीं सो आइकांट सेड़ी लीसिन टू में हंडेट परसें चले न्य मैं समय तो सर आपसे ले लूँगा थोड़ा से और भी क्योंकि एक आद दो बात और भी हो जानना है आपको क्या लगता है कॉंग्रेस में फिर विजन किसके पास है अभी फिलहाल हमें जो कॉंग्रेस में था वो कॉंग्रेस अभी खटम हो सुका है और नाओ कॉंग्रेस हैज बिन हाइजेक भी लेफ्ट एंग एंग्यो पीपल एन राहूल का सोलजर से अभी लेफ्ट एंग्यों इंटरनेशनल एंग्यों उयों गुली मार रहे हैं आपका नहीं कॉमार की बात कर रहे हैं? जब मैं इंटरनेशनल एंजियो का बात करता हूं, तो खाली जौर सोरेज ही नहीं है, एक सिस्टेम होते हैं, अब बराबरा विश्य विद्धालाई में भारत का खिलाब सेमिनर, भारतिय लोग हिदारा हमें साते रहते हैं, जो भारत का तरक्की नहीं साते हैं, और जो भारत का तरक्की नहीं साते हैं, और जो भी पक्षी दलों का एक पूरा गटबंधन बना है, इंडी अलाइन्स, उसमें कोई चेहरा दिख्या है? उसका क्या है? आप देखे हैं, मैं सरसा कर सकना हूँ, लेकिन आप ये पार्टी को देखो, टेजस श्री जाडब भी लरेगा, टेज प्रताब भी लरेगा, रोहीनी भी लरेगा, मिसा भी लरेगा, ये पता नहीं हमारा देश का और मेडिया भी ओही लोगों को दिखाएग तो देख का कलेक्टिव कॉंसियंस की एक बैक्ती चार पास से लोगों को लरवा देते हैं सुनाओं में, इन नेम आफ देर कॉमिनिटी, की मैं जाडब का अश्मिता के लिए लराई लर रहा हूँ, मैं मुसल्मान को पोटेक करने जा रहा हूँ, फाइदा किसका हो रहे हैं तो यह देख का कलेक्टिव कॉंसियंस को जो एफेक करता है, आज देखो अगर मैं असाम का सी एम हूँ, मैं अगर मेरा से परिवार का सदेश्चा को खरा कर देता हूँ, you will go and you will criticize me left and right, but बिहार में जाके वो आप तो से परिवार का से यूजन का, अब 27 गंटा का प्रोग् common model, लेकिन आम आद्मी पार्टी तो आम लोगों को खड़ा करती है, उससे भी आपको देख का तो ED भेज देते हैं, जेल भेज देते हैं, आम आद्मी पार्टी का तो शुरुआद हुआ है, के जिरवाल जी ने तो अपना वाइफ को तो उतरा दिया ना, पोलिटिक्स में, यह तो पार्टी इस निव, यू वाट्स देम फा नदर फाइफ टेन यर्स, किसले सेकंड जेनरेशन आने का उनका समाई नहीं हुआ है, इसा जो एक पार्टी है, पार्टी आ तो कहीना कही रह जाता है, पार्टी कोई लोगों का खिलाब केज है, कारबरी हो रहा है, कल मेरा खिलाब भी केज होगा, एक्शन होगा, बट जब आप फैमिली लिनियस का बात करता है, टाइम है नोट काम, तो डिसकास अबाउट आप, बिकास आप अभी भी फास्ट जेनरेशन लोगों से ही सल रहा है, second generation आने का जब समय होगा, तब देखा जाएगा, I don't want to criticize today, but early indication of Sunita Kejriwal, आपको यही दिखाई देता है, कि there may not be a party with difference, जब परिवार जनों का बाद आते है, तो डिली में आपकी चुनोती नहीं है, Kejriwal के आने से कुछ नहीं बदला, यह सुनाओ में मोडी जी का सामने सुनोती नहीं है, बट डेश का सामने सुनोती है, आज अगर आप डेली केपिटल को महला क्लिनिक बिकाम योर सिगनेसर प्रोजेक्स, तब डेश का problem है उसमें, किसले New York and London काफी आगे बर सुका है, Tokyo बहुत आगे बर सुका है, तो भारत का with third largest economy, आपका capital है Delhi और आप बिदेश से आने से लोगों को महला क्लिनिक दिखाओ, तो यह problem है मेरा. यही तो problem बता रहा है विपक्ष कि प्रधानमंत्री नरेंदर मोदी के सामने जो problem उनको लगता था कि यह जो बड़ा कद हो गया, उनको ही जल के पीछे किसी आरूप में? आप हर महला क्लिनिक का जगह में ऐडिकल कॉलेज बन नहीं बना, उन नहीं बना. वो हमारा problem है कि आप M से ही शुरू करो but not Mahala Clinic Medical College आप नहीं कर पार रहा है and this is my biggest anxiety आप Delhi आने से लोगों को Mahala Clinic दिखाने ले जाते हो कम से कम आस्राम आने से हम सेच्टा करता हूँ आपको कोई Super Specialty Hospital ले जाने का कोई Medical College ले जाने का चोटे प्रदेश है but हमारा effort ओ रहता है अच्छा एक सवाल ये बताएए सर UP में अखिलेश यादव है अभी बिहार में कास सेंसर्स करवाएगा नितिश कुमार भी साथ में थे और ये राहूल गांधी भी कह रहा है कि कास सेंसर्स हम करवाएगे आप कह रहे हैं कि हम हिंदू जो भी है धर्म में नहीं सिर्म जातियों में नहीं हम धर्म के आधार पर बात करते है तो क्या ही कास सेंसर्स आपके हिंदूों के कठा करने के तौर पर चुनौती मानते हैं कास सेंसर्स जन्ताडल यू सरकार ने किया जब वो NDA में था बिहार का कॉंटेक्स में कास सेंसास किसने करवाया BJP और नितिस जी ने किया इसमें तेज़स्री का कोई स्रे नहीं है नहीं वो समय सरकार का जो निन्नाई हुआ कास सेंसास सुरू हुआ जनताडल और BJP सरकार का ये फैसला है ये कोई क्रेडिट तेज़स्री ले रहे हैं आपके बिहार में सब जानते है कोई आपका जानकरी का सुविद्या आपको चेक गूगल वो तो तुरंड हो जाएगा लेकिन हमारे जो मेरा मैननता है एक्रोस दा बोर्ड आपको कास सेंसास नहीं साइए जैसे असाम इस एक कास्टलेस सोसाइटी आप उहां जाके सेंसास करके क्या फाइदा मिलेगा बेंगल इस एक कास्टलेस सोसाइटी उहां आपका सेंसास करके क्या फाइदा होगा उरिशा इस एक कास्टलेस स्टेट उहां आप का सेंसास करके क्या करेगा लेकिन बिहार जर्खन में इत माइट वी रिक्वर्ड उनका सोशियल कॉंटेक्स में तो इसलिए भारत जैसा प्रदेश में आपका जो पॉलिसी जोगा स्टेट वाइज होगा सेकेंड हमारा प्रदेश में क्या जरूरत है का सेंसास वीडिन मुस्लिम जो दिमान भी है उनका कम्यूनिटी से तो मेरा जो मनना है कही में यू नीट का सेंसास एमोंग हिंडू कोई प्रदेश में आपको का सेंसास साइए और मुस्लिम कोई प्रदेश में आपको दोनों सें समझ के लीजिए ऐसे साड हटा के ये इत कैनाट बी लाइक दीस सो समझ के मिख्व मंत्री का सनमिलन बुलाईए बात कीजिए निटी आई को जिम्में डरी देजिए स्टादी करने का वेडर वी नीदे सेंसर अगर साहिए तो करिए उसमें मना क्या है इस आ नोट डैट बीग इसू यह मंगलायन और संरायन से बड़ा इसू यह नहीं है चोटे इसू है उन कास का कितना बैगती है यही आपको साहिए कास्ट इजे रियलिटी तब करवा लो लेकिन जो स्टेट में कास्ट इस नौट ए रियलिटी उहां में आप क्यों करवा करवाते हो तो पिछड़ा वर्ग जो मुस्लिम के हैं यह तो आपके राजी में भी क्योंकि अबादी इतनी है च्छतिस परसेंट के आसपास का लास सेंसस था और मुझे लगता है कि वो दोहजार जारे माइड है फॉर्टी परसेंट तो यह मान रहे हैं तो उसमें भी तो पिछड़ा वर्ग होगा मुस्लिम में पिष्राबर्ग है का सेंसाज होना साहिए वान और टू कम्यूनिटी इन असाम इस अल्रेदी अन्जोइंग अबीसी नॉट अज़े रिलीजियन उनमें भी पिष्लेजाद है उनमें भी डिप्राइब सेक्शन है बिकाज वो लुक तो रिसेंट कनवर्ड है यह तो पांच हजार साल से मुसल्मान नहीं है यह तो अभी मुसल्मान बना है उनका भी पहला पिरी सोथा पिरी पंशुआ पिरी दे माइद हब दा भी दे माइद हैब बिक्तिम आप सेम कास्ट सिस्टेम तो इसलिए मुसल्मान में भी 1, 2, 3, 4 communities को हो सकता है कि आप उनके लिए भी कुछ special arrangement करना ज़रूरी है लेकिन not as a religion धरम का धर का उपर नहीं है जाती का धर लेट देम डिक्लियर कि हम जाती है जब तक आप बोलेगा हम मुसल्मान है मेरा बिच में कोई जाती नहीं है तब तक यू आप एंटाइटल फोर एनी OBC reservation जब आप बोलते हैं कि नहीं में भी जाती हूं and I am also victim of the caste system then automatically you become entitled तो OBC को विरोधी करें हम प्रदान मंत्री जी का पत्ती क्या है करना तक में they are getting as Muslim not as a caste प्रदान मंत्री जी तो खोड बोल रहा है कि मुसल्मान से बेकवार्ड है मुसल्मान में बहुत लोग है जो period है तो उसमें बैबस्ता करने में हमारा कोई problem नहीं है but Muslim par say you are not entitled तो अब हिंडू को भी देना परेगा as Hindu not as a SDSE तो इसलिए बात को आप गंभिरिता में हर बात को लेके जाईए just do not react for reacting गुजरात में भी होगा कोई ABC community में एक दो Muslim जातिया उसमें हमारा कोई problem नहीं है but you cannot bracket that 4% erection ABC से काट के में मुसल्मान को दे दूँगा तो ब्रामीन को भी दो तो ब्रास्पुत को भी दे दो you have to do a little analysis of the situation on ground and मैं बार बार बोलता हूं कि भारत का हर प्रदेश आपको डिफरेंट डिफरेंट एक situation देगा and you have to deal with that आपकी बातों में तो लग रहा है कि आप जो Muslim अती पिछड़ा है उसके भी उत्थान की बाते कर रहे हैं उनको भी मैं करता हूं मैं हम तो caste census असाम में हमने शुरू कर दिया हमने तो फिर ऐसा क्यों हो जा हमने मुसलमान में का सेंसा शुरू कर दिया सामने अच्छा शुरू कर दिया शुरू कर दिया उनको भी तो बोलना परेगा कि we have a caste among ourselves ऐसे मुख्यमंत्री आप वीजन दिखा रहे हैं लेकिन ऐसे हिंदू आप हिंदूबादी बातों को रहते हैं तो इसलिए आप Muslim विरूधी हो जाते हैं तेके मेरा अपत्ती नहीं है ना मैं किस से सार्टिफिकेट गोल मेडल मांग र जब मेरा ये लक्स ही नहीं है हाँ अगर कोई मुझे को हिंदू बादी बोलते है तो मैं गवरब करता हूं कम से कम I have served my religion but मैं संग्मिधान से भी बंधा हुआ हूँ और मुझे कोई मुसल्मान समा से मैडल काप एक साथ है नहीं तो इसलिए उस बात में में टकलिफ नहीं होता है मेरा I am working selflessly क्या मैं यह पूछू कि आप जो अब बीजेपी में आने के बाद हैं क्या कॉंग्रेस में भी ऐसे ही थे तो क्या उसे में विरोध नहीं जहलना पड़ता था आपको कॉंग्रेस में ओ समाय कॉंग्रेस वाजे सेंट्रिस पाटी तो इसलिए बाइन लार्ज में जो भासा बोल रहा हूं संग्विधान का भासा बोल रहा हूं एंड संग्विधान किसने बनाया था संग्विधान सभा में तू कोई RSS नहीं था Congress नहीं बताया हूं मैं आज जो बोल रहा हूं अगर आप मेरा साम का first and second Congress Chief Minister का species लेके आते है they are more right than me they were more right than me मैं तू हमारे जो प्रदेश का पहला मुख्धा मंत्री रहा गुपिनाथ बार्डलोई जी second CM रहा विष्णुराम मेधी वो डोनु कोट्र में मैं जी नहीं कर सकता हूं on right and that was the Congress in Assam because हम सीमाओ में रहते है हमारा forefathers और हमारा पहला first, second, third generation of Congress leaders वो लोग हमेशा घुस पे ठीओ का बात करते थे they were aware कि Assam में एक दिन हम लोग minority बन जाएगा and they were prophetically correct चली मैं अब conclude करूँ आखरी कुछ मिनिट आप से लोगा Sonia Gandhi को Congress का first, second, third generation leaders का speech सुनना सहिए Sardar Balabhai Petal, हमारा Assam में गुपिनार बॉडलोजी ये लोग जो Congress का torse bearer था, जिसका आप legacy का उपर आज आप बैठ रहा हो वो सारे लोगों का speech आपको कभी पढ़ना सहिए Rajiv Gandhi और Indira Gandhi ये लोग Congress का ideological fathers नहीं थे मैं बताए ना, जो संगविधान सभा में बैठे हुए थे वो ही लोग Congress का ideological founders थे तो उनका speech, उनका बाते, उनका जिबन शरी आपको कभी पढ़ना सहिए तो अभी गल्टी से आप नहीं बोलेगा कि Modi anti-Muslim है पढने से ये सब बात बोलते ही नहीं था जो Assam का Congress किस ने founding किया ओही founding fathers का speech मैं with edit बोल रहा हूँ, किसले मेरा हिम्मत नहीं है सो की सो बोलने का तब लोग बोलेगा ये बरुट बरा communal है जो गुपिनाद बाडलो जी को भारत रतना मिला है बिश्नुरा मेधी को ये हमारा Assam का लोगो में स्रध्धा से उनका नाम लिया जाते है ओह लोग डोनों का speech कभी मैं assembly में पढ़ता हूँ without telling कि मेरा lines है मैं ओपर देता हूँ फिर Congress लोग हला करता है कि आप अतना communal है फिर मैं बोलता हूँ बाबा ये मेरा lines नहीं है ये तो मैं borderline जी का speech पर रहा था तब ओ लोग ठंदा हो जाते है तो मतलब आपने ये follow के तब आप Congress से बीजेपी में अभी भी ओही परता हूँ अच्छा लेकिन वो नहीं समझ पा रहे है आपने समझ ले अगर वो नहीं समझ पाते है तो उनका problem है कोई तो ये सब तो dockets नहीं है न कि demystify करना है उनका dual interpretation है ये सब का तो कोई dual interpretation ही नहीं इस आ प्लेइन language, plain prophetic words कि Assam में 27% मुसलमान हो जाएगा होगी आज बहुत बढ़ा सैलेड़ है वी आर भार्ज आफ बिकामिंग माइनरोटी बहुत बढ़ा सैलेड़ हिंदू माइनरोटी हो जाएगा हिंदू ने Assamese मूल उसमें मुसलमान भी है हिंदू और मुसलिम का खेला नहीं है यह है लोकल Assamese बहुत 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 लोकल Assamese में हिंदू भी होते है मुसलमान भी होते है उसको आपने अंतर नहीं रख है Assamese is Assamese उसमें उनको चिनौती जो बाहर से हाँ हाँ, they are with us कुछ करते ही रहता हूं दिन राथ because it is a battle for survival for us हमें जिन्दा रहना है और इसलिए हम लोग आज अगर मैं आपको बोल रहा हूं कि 12 सीट में मिलूंगा 11 सीट मिलूंगा मतलब 50% population आपका नहीं है, फिर we are getting that kind of seats मतलब कुछ ना कुछ तो हम लोग असाम में करी रहा हूं चले, conclude करते हैं sir, आखरी लाइन में जवाब दे दीजिए कितनी seat दे रहा है अंडिया को जो मोडी जी बोल रहा है 400 plus 400 का around plus 20 भी हो सकता है, minus 20 भी हो सकता है BJP को BJP ओई है, last time से आप 20 plus रखो 370 नहीं पहुंच रहा है 370 तक as BJP जा पाऊंगा नहीं जा पाऊंगा मैं पता नहीं हूं because seat share का क्या क्या dynamics है मैं नहीं जानता हूं but as NDA we'll be near for 400 थोड़ा जादा भी हो सकता है थोड़ा कम भी हो सकता है but once election result will come आपको 60 ही reference point होगा plus minus बाकी आप मेरा भी अतना पता नहीं है महरास्टर में BJP के अतना लर रहा है या हमारा allies के अतना लर रहा है अगर आप मुसकों पूशे तो मेरा मालूम नहीं है इसलिए मैं BJP और NDA को distinguish करके बात करना मेरे लिए थुड़ा सा reference point will be in and around cross भी कर सकता हूँ थुरा कम भी रह सकता हूँ बट जो discussion होगा सार्सकारपर में ही discussion होगा बहुत बहुत शुक्री है सर वक्त निकालने के लिए बहुत बहुत शुक्री है हमारे साथ थे आप बने रहे हमारे साथ